Hi guys, welcome back to the channel. So आज है हमारे पास TVS Ronin का Special Edition. यहाँ पे अब आपको कुछ एडिशनल चीज़ें मिलने वाली हैं। सो आज अपन बात करेंगे कि यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें हैं, also how it compares to Meteor, Royal Enfield Meteor. बहुत सारे लोग ये भी पूछते हैं कि भैया रोनिन लें या फिर बुलेट ले लें, तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। आज मैं उन सारे क्वेश्चंस का आंसर करने वाला हूं। So before we start, special thanks to Siya TVS for helping me out. अगर आपको TVS का कोई प्रोडक्ट देखना है, शोरूम की सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है, कॉल करिए, अपने अपॉइंटमेंट बुक करिए, then go to a showroom and have a look. Let's start with the video. Start करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले मैं आपको TVS Ronin Special Edition का प्राइस बता देता हूँ। सो इसका एक शोरूम प्राइस है 1,73,000 रुपीज़। वैसे तो रोनिन अपनी 1,49,000 रुपीज़ से स्टार्ट हो जाती है, but for this special edition because ये टॉप मॉडल पे बेस्ड है तो इसका एक्स शोरूम प्राइस है 1,73,000 रुपीज़। अब यहाँ पे यार आपको बहुत सारी चीज़ें मिलने वाली हैं, बट सबसे पहले just look at the design यार, कितनी मस्कुलर दिखती है, कितनी अग्रेसिव दिखती है, बल्की दिखती है, है ना। देखो कितना सही डिज़ाइन है। So it's looking very good. सामने से अपन स्टार्ट करते हैं। So on the special edition यहाँ पे आपको ये विंडस्क्रीन मिल रही है और ये बहुत अच्छे तरीके से फिट वगैरह की गई है। सो बहुत ही अच्छी है, एकदम स्टर्डी है। Now this is more for aesthetics, उतनी मतलब प्रैक्टिकल नहीं है, विंड एंड से आपको नहीं बचाने वाली, but it looks good because normal Ronin में यहाँ इसके बाद ये सब कुछ एकदम ऐसे खाली खाली दिखता है, तो यहाँ पे अपने पास ये ज़्यादा बल्क है, it's looking more muscular. So on the special edition आपको ये मिलने वाला है विंड स्क्रीन। सेकेंडली ये सब कुछ ब्लैक्ड आउट है, नॉर्मल रोनिन में ये सब ब्लैक्ड आउट नहीं है, बट यहाँ पे आपको ये पूरा हेडलाइट यूनिट ब्लैक्ड आउट मिल रहा है। बाकी यहाँ पे अपने पास ये डीआरएल है टी शेप में, उसके बाद एलईडी हेडलाइट्स हैं, so all of that is good. Also आपको यहाँ पे एलईडी टर्न सिग्नल्स मिलते हैं, so that is very good. उसके बाद फ्रंट में अपने पास अपसाइड डाउन फोक्स हैं, gold anodised dual purpose tyres हैं, सो ये भी आपको मिलते हैं। इनकी परफॉर्मेंस कैसी है अभी अपन उसके बारे में बात करेंगे। Also on the special edition आपको ये रोनिन का स्टिकर मिलने वाला है व्हील्स पे, तो ये भी एक चीज़ है। बाकी it's based on the top model, so we have dual disc and dual channel ABS. So ये दोनों चीज़ें मिलती हैं because top model पे बेस्ड है। बाकी लोअर मॉडल्स में आपको सिंगल चैनल एबीएस मिलेगा, बट ये Special Edition सिर्फ डुअल चैनल एबीएस में अवेलेबल है, सिर्फ टॉप मॉडल में अवेलेबल है। बाकी ये डायमंड का अलॉय व्हील्स हैं, so that is also looking good. और ये जो फ्रंट है ना, इतना सुंदर दिख रहा है यार, मतलब ये ब्लैक के साथ ये गोल्ड और फिर उसके बाद विंड स्क्रीन, सो वो बहुत ही सही दिख रहा है। ऑल्सो आपको यहाँ पे ये अलग कलर मिल रहा है, ये ग्रे के साथ यहाँ पे रेड है, फिर वाइट है और फिर ग्राफिक्स हैं। ऑल्सो अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे भी मतलब ये थोड़ा सा डिफरेंट कलर का ग्राफिक दिया गया है, ये नाइट टाइम में शायद शाइन वगैरह करेगा, so that is also there. So एकदम यूनिक पेंट है, यहाँ पे आपको TVS का लोगो मिलता है। ऑल्सो ये वाला जो पार्ट है ना, it's different when I compare it to normal Ronin. Normal Ronin में ये पूरा सिल्वर रहता है, बट यहाँ पे मतलब इसका डिज़ाइन वगैरह चेंज किया गया है। सो वो भी एक चीज़ है। बाकी अपन आते हैं इस गाड़ी के इंजन की तरफ से। यहाँ पे आपको 225 सीसी का air plus oil cooled engine मिलता है। ये प्रोड्यूस करता है 20.4 PS and 19.93 Nm का टॉर्क। पावर कैसी है, टॉर्क कैसा है, कितनी यूजेबल पावर है, अभी अपन उसके बारे में बात करेंगे। बाकी कोई भी किक स्टार्ट नहीं है। बाकी यहाँ पे आपको ये फाइबर का प्रोटेक्शन मिल जाती है, ये फाइबर का है, सो दैट्स गुड। और इस तरफ से अगर आप देखोगे तो या पूरा फाइबर है और ये ऑयल कूलर है। So all of that is good. यहाँ पे रोनिन लिखा हुआ है। एग्जॉस्ट नोट आई मैं आपको सुनाता हूँ, because TVS यार हर बार एग्जॉस्ट नोट के मामले में एकदम खुश कर देता है, बिकॉज इतना बेसी है ना, अभी मैं आपको सुनाने वाला हूँ। बाकी पीछे की तरफ अपने पास मोनोशॉक है। यहाँ पे आपको 14 लीटर्स का फ्यूल टैंक मिलता है, 14 लीटर है ना, वो एक अच्छी चीज़ है। और बाकी ये ग्राफिक्स वगैरह आप देख लो, तो ये रेड है, ये है, ये अलग सा है, देखो ग्रीन सा, सो दैट्स देयर. यहाँ पे आपको Special edition का बैच मिलता है। Now it's based on the top model. So यहाँ पे आपको एडजस्टेबल लीवर्स भी मिलते हैं, जो कि एक बढ़िया बात है। ये मिरर्स यार बहुत सुंदर दिखते हैं, मतलब ये देखो, so it looks very expensive. बाकी यहाँ पे अपने पास kill switch, mode button, hazard light start करने के लिए यहाँ पे भी अपने पास एडजस्टेबल लीवर्स, लाइट के कंट्रोल्स, ये इसको टॉगल करने के लिए। फिर उसके बाद यहाँ पे हॉर्न वगैरह, so all of that is good. अब अपन आते हैं इस गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तरफ से। यहाँ पे आपको ये सर्कुलर डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल रहा है। इसमें अपने पास क्या क्या है, सबसे पहले मैं आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ। So first of all we have Bluetooth connectivity, so आप अपना फ़ोन वगैरह पेयर कर पाओगे। उसके बाद यहाँ पे अपने पास पूरी टेलटेल लाइट्स हैं, साइड स्टैंड की वार्निंग है। उसके बाद tachometer, clock, speed, gear position indicator, odometer, trip A, trip B. उसके अलावा ये trip A, trip B, distance to empty, ठीक है, ओडोमीटर, ये सब चीज़ें हैं, एवरेज स्पीड, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाली। ऑल्सो यहाँ से आप ये मोड चेंज कर पाओगे। सो अर्बन और रेन दो मोड हैं, दोनों में एबीएस ऑल्टर होता है, पावर ऑल्टर नहीं होती, सिर्फ एबीएस ऑल्टर होता है। सो अगर आपको ज़्यादा सेंसिटिव चाहिए रेन में रखो, अगर कम सेंसिटिव चाहिए तो अर्बन में रखो। सो वैसा है, तो यहाँ से आप कर पाओगे। ऑल्सो ये ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वाला है ना, यहाँ से आप कर पाओगे। सो पूरा फ़ोन वगैरह पेयर कर लो, so that is very good. Also यहाँ पे आपको एक यूएसबी चार्जिंग पॉइंट मिलता है, है ना, तो यूएसबी चार्जिंग पॉइंट भी है, बट बहुत देर से मैं उसको ढूंढ रहा हूँ, मेरे को मिल नहीं रहा, क्योंकि <laughs> स्पेक्स में तो था कि आपको यहाँ पे यूएसबी चार्जिंग पॉइंट मिलने वाला है। So I am also finding it, अभी तक मेरे को मिला नहीं है। देखो यही होता है कि प्लेसमेंट यार ऐसी जगह पे होना चाहिए कि आपको एकदम आसानी से मिल जाए, बट मेरे को देखो अभी तक नहीं मिल रहा। सो, इसमें आपको यूएसबी चार्जिंग पॉइंट भी मिलने वाला है।
जो कि ये Special edition में मिलेगा, बट अभी तक मेरे को दिखा तो नहीं है, तो शायद वो डीलर की तरफ से फिट किया जाएगा, वो शायद आपको बाद में लग के मिले, बाकी अभी तो मेरे को दिख नहीं रहा। अब अपन आते हैं इस गाड़ी के सीट की तरफ। सो सीट तो यार काफ़ी सुंदर है, because देखो यहाँ पे अलग मटेरियल है, यहाँ पे अलग है, फिर ये वाइट स्टिचिंग है, स्ट्रैप है। So this looks very beautiful. Rider के लिए भी अच्छा एरिया है, पिलियन के लिए भी अच्छा एरिया है। यहाँ पे आपको ग्रैब रेल्स मिल जाती हैं। The cushioning is also good. अब अपन आते हैं इस गाड़ी के रियर लुक की तरफ। रियर से भी यार इतनी सुंदर दिखती है, मतलब ये देखो। So the design is very good. LED tail lights हैं, एलईडी टर्न सिग्नल्स हैं, मोनोशॉक है। पीछे की तरफ आपको अगेन ये डुअल पर्पस टायर्स मिलते हैं। प्रोफाइल के बारे में बात की जाए सो 130 सेक्शन का रियर टायर है और डुअल डिस्क है, डुअल चैनल एबीएस है। ये देखो, मतलब एकदम अभी आप सुनना एग्जॉस्ट नोट। बाकी इस तरफ आते हैं। सो यहाँ पे आपको side stand cut off sensor मिलता है, सेंटर स्टैंड भी है, फुल्ली कवर्ड चेन है, सो वो एक बहुत बढ़िया बात है। और एकदम छोटा सा साड़ी गार्ड है, so that is also looking good. So ये है TVS Ronin का Special edition. अब एक काम करता हूँ, आपको इसका एग्जॉस्ट नोट सुनाता हूँ and then we'll ride it. Let's go. First of all the exhaust note of this motorcycle is so damn bassy. मतलब यार स्टॉक एग्जॉस्ट में इतना बेस, और पता है जब आप थ्रॉटल देते हो ना तब तो ठीक है, बट जब आप थ्रॉटल को ऐसे छोड़ देते हो ना एकदम ऐसे अग्रेसिव बेसी साउंड आता है। So that is very good. So the exhaust note of this motorcycle is very bassy, proper आपको यहाँ पे बड़ी बाइक का फील आने वाला है। बाकी अब बात करते हैं इस गाड़ी के इंजन के बारे में। So right from the start the pickup is very good of this motorcycle and after that we have linear power. अब ऐसा नहीं है कि कहीं पे भी आपको पावर के मामले में या फिर टॉर्क के मामले में दिक्कत होने वाली है, बट यहाँ पे आपको लीनियर पावर मिलती है। सो इट्स नॉट लाइक कि एकदम से आपने थ्रॉटल खोला और कोई पर्टिकुलर आरपीएम पे आपको एकदम सडन बर्स्ट ऑफ पावर मिलने वाली है, वैसा नहीं है। यहाँ पे आपको लीनियर पावर मिलती है, but you have good amount of torque all the time. Whenever you will open the throttle, you have good torque, good power. आपको डाउन शिफ्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आपको गियर चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। सो linear है, बट कहीं पे भी आपको पावर के मामले में कोई दिक्कत फील नहीं होने वाली है। एकदम टॉर्की इंजन है टिल द रेड लाइन. आप एक टॉर्क कर्व को राइड करते रहते हो और एकदम रेड लाइन तक यार जिस तरीके से ये इंजन रेव करता है, पावर देता है, मज़ेदार यार, अभी आपने देखा कितने फ्रीली रेव करता है और एकदम मज़ेदार पावर है, no issues with that. Refinement के बारे में बात की जाए सो मिड रेंज में आपको थोड़ा बहुत बजीनेस मिलेगा, वाइब्रेशन नहीं है। यहाँ पे आपको हल्का सा बजी फीलिंग आती है, बाकी फिर टॉप एंड में एकदम रिफाइंड हो जाता है, इनिशियल में एकदम रिफाइंड है। सो मिड रेंज में हल्का सा बजी है, बाकी तो यार काफ़ी रिफाइंड इंजन है, रिफाइनमेंट के मामले में कोई भी दिक्कत नहीं है। The engine is also very good with heating, heating वगैरह आपको यहाँ पे बिल्कुल भी फील नहीं होने वाली है। So no heating issues, vibration वगैरह नहीं है, हल्का सा बजीनेस है but that is not a problem according to me. और पावर यार लीनियर है बट बहुत ही सही है यार। Whenever you will open the throttle the bike just goes forward, एकदम ऐसे लीनियर तरीके से ऐसे जाती है, सो that is very good. अब बात करते हैं इस गाड़ी के गियर बॉक्स के बारे में। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पे स्लिप एंड असिस्ट क्लच मिलता है। So the clutch is very light, बहुत आराम से आप इसको यूज़ कर लोगे। सेकेंडली अगर आप एकदम अग्रेसिवली डाउन शिफ्ट करते हो the rear wheel won't skid, so that is also good. So the clutch is very light. और यहाँ पे आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिलता है। The gear box is very good, proper click है, प्रॉपर शिफ्टिंग है। शिफ्टिंग के मामले में यार यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है। So very smooth precise gear box है, प्रिसाइज शिफ्टिंग है, नो इश्यूज विद that. अब बात करते हैं इस गाड़ी के सिटिंग पोजीशन के बारे में। सिटिंग पोजीशन तो यार इतनी कंफर्टेबल है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आपको एक लंबा व्यू मिलता है, आप देख रहे हो मैं यहाँ पे हूँ, यहाँ से लेके कहाँ तक है। सो एक वो पावर क्रूजर वाला आपको यहाँ पे फील आता है कि हाँ यार मैं कोई पावर क्रूजर चला रहा हूँ। और अच्छी लेंथ है, handle bar is nice and wide, foot pegs एकदम सेंटर में है, सीट बहुत कंफर्टेबल है। So the sitting position is very comfortable, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। You can ride this motorcycle for kilometres and kilometres. And now let's take a U turn here. So बहुत आराम से यार आपके पैर वगैरह नीचे पहुंच जाएंगे। And the weight of this motorcycle is not a lot. Normal variant का वेट है 159 kg, ये special edition the top model, इसका वेट है 160 kg। सो काफ़ी लाइट है, मतलब दिखती बहुत बड़ी बड़ी है बट वेट ज़्यादा नहीं है। सो बहुत आराम से आप इसको यूज़ कर लोगे, मनूवर कर लोगे, टर्न कर लोगे। The turning radius is also good, so that's very good. Sitting position तो यार बहुत ही सही है। बाकी अब बात करते हैं इस गाड़ी के ब्रेक्स के बारे में। So today we have the dual channel ABS variant. ये टॉप मॉडल में आपको डुअल चैनल एबीएस मिलता है। So we have dual disc and dual channel ABS. Let's talk about the rear brake first. Rear is kind of okay, the bite is okay, the feedback is okay, the stopping power is okay. So the rear is kind of okay. बाकी अब बात करते हैं इस गाड़ी के फ्रंट ब्रेक के बारे में।
Front is good man, the bite is good, the stopping power is good, the connectivity is also good, so the front brake is good. The rear is kind of okay. बाकी यहाँ पे आपको डुअल चैनल ABS मिलता है and also we have the ABS modes, so urban और रेन, है ना, depending upon the situation you can decide कि आपको ज़्यादा सेंसिटिव चाहिए या फिर कम सेंसिटिव चाहिए, तो आप डिसाइड कर सकते हो। एंड येस इट वर्क्स, ऐसा नहीं है कि सिर्फ नाम का है, वो काम करता है। <laughs> सो वो एक बढ़िया बात है। बाकी अब बात करते हैं इस गाड़ी के सस्पेंशन के बारे में। सस्पेंशन तो यार इतना कंफर्टेबल है, इतना कंफर्टेबल है। 50% of the travel is on the softer side. So अगर एकदम से कोई पॉटहोल आ रहा है, स्पीड ब्रेकर आ रहा है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। फोर्टी की स्पीड में, फिफ्टी की स्पीड में कोई इश्यूज नहीं है यार। चालीस की स्पीड में जाओ, पचास की स्पीड में जाओ गड्ढे में, ये सब कुछ एब्जॉर्ब करेगा, आपको एकदम कंफर्टेबल रखेगा। फ्रंट रियर दोनों एकदम कंफर्टेबल हैं। And after the initial 50%, मतलब आधे ट्रैवल के बाद, हाफ ऑफ द ट्रैवल, उसके बाद it's on the stiffer side and that is what gives you so much stability, so much confidence. गाड़ी इतनी स्टेबल रहती है, मतलब even at 100 kilometres per hour around corners you can have a lot of fun. Also आपको यहाँ पे डुअल पर्पस टायर्स मिलते हैं, सो ऑन रोड भी काफ़ी अच्छी ग्रिप है, ऑफ रोड में भी ये डिसेंट काम करते हैं। सो, बढ़िया है ना, मतलब अगर आप ऑफ रोड भी जा रहे हो तो सस्पेंशन आपको कंफर्टेबल रखेगा, एकदम टॉस नहीं करेगा। और रोड पे चला रहे हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, कंफर्टेबल है, अच्छा स्टेबल है, ज़्यादा फीडबैक नहीं है, बट ठीक है यार, इस कैटेगरी की मोटरसाइकिल में वो उतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है। So that's there. So suspension is very comfortable and good stability, no issues with that. अब बात करते हैं इस गाड़ी के माइलेज के बारे में। So you can easily get around thirty five to forty kilometres per litre. So thirty five to forty kilometres per litre depending upon आप इस मोटरसाइकिल को कैसे चलाते हो, उतना माइलेज आपको यहाँ पे मिल जाएगा। So mileage is good, mileage के मामले में कोई भी दिक्कत नहीं है। भैया को क्या हुआ? हाँ, thirty five to forty kilometres per litre उतना आपको मिल जाएगा। So mileage is good considering the power capacity and all of that. And yeah इसको रीड करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, because एकदम यार आपके आई लेवल पे है, आपको नीचे नहीं देखना है, ऊपर नहीं देखना, साइड में नहीं देखना, एकदम आपके आई लेवल पे आप यहाँ देख रहे हो और हल्का सा यहाँ देखो, सब कुछ रीड कर लोगे। सो एकदम यार सही प्लेसमेंट है। बाकी fit and finish all of that is very good, so no issues with that. अब बात करते हैं वर्डिक्ट के बारे में।
सो अब बात करते हैं कि आपको TVS Ronin लेना चाहिए कि नहीं। सो मेरे हिसाब से यार this motorcycle is very good because इतनी प्रैक्टिकल है, वर्सेटाइल है, the power delivery is very good, it's very comfortable, इतने सारे फीचर्स हैं।
अपसाइड डाउन फोक्स हैं, this looks very beautiful and the fit and finish, all of that is good. अब अगर मैं कंपटीशन के बारे में बात करूं, कंपटीशन में अपने पास हंटर है। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि भैया हंटर लें कि इसको लें। यार देखो, मेरा पता नहीं क्यों स्टार्टिंग से ये रहा है कि Hunter according to me is not a Royal Enfield. Yes, आपको वहाँ पे ज़्यादा टॉर्क मिलता है एंड ठीक है, it's the most affordable Royal Enfield motorcycle that you can buy right now, but मेरे को वहाँ पे Royal Enfield का फील नहीं आया। If you are a die hard Royal Enfield fan और बजट उतना नहीं है, फिर मैं कहूँगा जाके ले लो यार हंटर, कोई सवाल नहीं है फिर तो, है ना, बिकॉज आपको वही पसंद आने वाला है। But according to me, for me the range starts from Bullet. Bullet लो, क्लासिक लो, आ, है ना, बाकी मोटरसाइकिल्स लो, वहाँ पे है यार Royal Enfield का वो फील आता है, वो चीज़ें आती हैं। हंटर में तो यार वो फील नहीं आता। उसके अलावा वहाँ पे फिट एंड फिनिश के इश्यूज हैं और फिर उसके बाद वहाँ पे आपको इतने फीचर्स नहीं मिलते। So there I feel Ronin is a far better motorcycle when I compare it to Hunter. So answer simple है, हंटर और इसके बीच में I will prefer Ronin any day because this is more versatile, I can take it anywhere, the power delivery is better, the fit and finish is better, more peace of mind, है ना, एकदम से कोई चीज़ ख़राब नहीं होगी, टूटेगी नहीं, तो वो सब यहाँ पे नहीं है, सो वो मेरे को अच्छा लगता है। उसके बाद बहुत से लोग पूछते हैं भैया इसको लें या हाइनेस लें या फिर इसको लें या फिर बुलेट लें। यार देखो ये कहाँ पे है और बुलेट कहाँ पे है। अब हाँ, अगर आप टॉप मॉडल को कंपेयर कर रहे हो तो फिर मैं कह सकता हूँ कि हाँ, अगर आपको ज़्यादा बड़ी मोटरसाइकिल चाहिए विच इज़ लॉन्गर, उसके अलावा आपको मतलब ज़्यादा टॉर्क चाहिए और वो Royal Enfield वाला नेचर चाहिए, फिर मैं कहूँगा instead of going for the top model of Ronin you can go for Bullet, Bullet का बेस मॉडल। बट अगेन वहाँ पे आपको इतनी चीज़ें नहीं मिलेंगी, इतने फीचर्स नहीं मिलेंगे, सो वही बात है, you want a more feature rich, more practical, more versatile motorcycle, और you want go with something which is torquey and gives you that macho feeling, तो ये आपके ऊपर है, तो ये तो आपको ही डिसाइड करना पड़ेगा। बाकी मेरे हिसाब से यार ये मोटरसाइकिल बहुत अच्छी है, बहुत सही है, लेना है ले लो विद द Special Edition. ज़्यादा अग्रेसिव दिख रही है, ज़्यादा सही दिख रही है, तो मेरे को तो यार बहुत सही लगी। तो ये था TVS Ronin का Special Edition. आपको वीडियो कैसा लगा do tell me in the comments. Thanks for watching guys, hope you like this video. उसको लाइक कर देना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबा देना एंड कमेंट डाउन बिलो आपको वीडियो कैसा लगा। And see you next video, bye.